आप सभी कर स्वागत है आप सभी के लिए इंग्लिश और्स पेपर टू के लिए ट्यूटी सी पार्ट वान जो बी आरे ब्यू द्वारा जाड़ी किया गया था उसके लिए हम आगए हैं तो अगर हमारा वीडियो एक से लेकर 40 तक का नहीं देखे हैं तो लिंक इता डिस्क् सब्सक्राइब करेंगे तो शुरू करते हैं वीडियो को 41 से सब्सक्राइब करके बेल आइकन और को प्रेस कर लीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं वाट डज गोडली फैब्रिक मीन यानि कि गोडली फैब्रिक का मतलब क्यों होता है यह लार्ज बड़ी टाइट असर एह ह हो जाएगा 42 का हूँ एलोन वियर्स दफ परफेक्ट इमेज ऑफ रिट्स फ्लैक नोई इसका राइट एंसर हो जाएगा शैड बेल अप्शन नमर भी शैड बेल फोटी थीरी के और मूब करते हैं फ्लैक नोई हैज संग इन फ्रॉंट अफ विज के यानि कि फ्लैक नोई किन राजाओं के सामने गाया था इसका राइट एंसर हो जाएगा फोटी थीरी का डी जोन अपूर्थ गाल फोटी टू के और सिंगल्टन वाज ए वाट यह जो है क्या थे सिंगल्टन मूजिसियन करमेडियन आर्टिस्ट क्या थे डामाटिक्स क्या थे इसका राइक इंसर हो जाएगा फोटी फूर का ए अब इनके बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं कि इनका जन्म छो जन्वड़ी उन्नाइस सो और सट हुआ था एवं इनका मिर्टिव अप्रिल दोहजार उनीस में हुआ चलिए फोटी फाइट के और मोट करते हैं वह इस ग्रेटर जॉंचन इनमें ग्रेटर जॉंचन कौन कुली कॉकूट फ्लॉपिंग और क्रियेशन और किस का द्वारा रचीत है क्रियेशन किल्के द्वारा किया रहा है तो 46 का राइट एंसर हो जागा सैट गे हम आप सब दोस्तों को बता देना चाहते है कि इस वीडियों के लास्ट में जो एक परसन ने उनके बारे में बता जा रहा कि कम से कम उनसे पाच अबजेक्टिव आएगे ही आएगे तो वीडियो को लाश तक जरूर देखिएगा 47 के और मुव करते है 47 ब्रूस एंड लॉंग विल और करेक्टर इन किनका करेक्टर था इसका राइट एंसर हो जाएगा 47 का बी दब रिश्टो 48 ड्राइट यूजेज दटैस रिदम कॉपलेट इंड मैक फ्लोई नहीं 48 का राइट एंसर हो जाएगा बी 49 के और मुव करते हैं वेर वाज बॉर्ण वेर वाज ड्राइट यूजेज बॉर्ण यानि कि ड्राइट का वर्ण कब हुआ थे यानि कि कहां हुआ था इनका जन्म लॉंदन में हुआ था इसका राइट एंसर बजाएगा सी और फिप्टी का फिप्टी के और मुव करते हैं और इनके बारे में बता दे कि इनका जन्म ड्राइट यूजेज लॉंदन में हुआ था नौ अगस्त शोल्ण सो एक्टीस में इनका जन्म हुआ था इवां इनकी मिर्थियू 12 मैं 1722 में हो जा था फिप्टी का हो जाएगा वेर डिट ड्राइट ड्राइटेन गो टू कॉलेज यानि कि कहां जाते थे इनका कॉलेज के थे ट्रिनेटी कॉलेज गैंप्रिज ताइन का जाएगा- वेंस्ट मिन्स्टर अबे का फिप्टी फिरी की और मूब करते हैं फ़र्स्ट सीवील वार बिगेंड इन यह कि फ़र्स्ट सीवील बार कम शुरू परारम वह था 53 का तो 53 का राइट एंसर हो जाएगा ए शुल्ला सव्याली 6042 में हुआ था चलिए 54 के और मूव करते हैं फलेक नोई रूल्ड ओभर दर्रियर रिंस ओफ देट्स अबसलीट 54 का राइट एंसर हो जाएगा शेड नंसेंस 55 के और मूव करते हैं सेड वल्ड वैक्स इंमोर्टल वार विद्थ इसका राइट एंसर हो जाएगा सेड़ के साथ अब वह गुआ हो एस्टेंट कॉन्फिम इन फुल एस्टुवी टी तेश का राइट एंसर फिफ्टी शिक्स का और पहले आपको बता चुके हैं इसका रायट एंसर फिफिटी शिक्स का सेड़ और आपको जाते जाते बता दें की जई सेड़ यह इनके बारे में हमने जो बत 1612 में में लंदन इंगलेंड में हुगा था तो आपको यह जानना वहुत ही जरूरी है कि इनसे से थॉमा से लगभग दो या तीन कुष्चन जरूरी पूछे जाएंगे संभावते हैं कॉनफर्म नहीं 57 का राइ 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 तो इसका रायटेंसर सा Abend वेल हो जाएगा 60 या ओर हमरा आज का लांश्ट क्षिशन है किस्स पघ्लुष्ट टैस एंगेंस इंद्लप यानि कि यहांब-अज और फेली किया गया था को मेंट पभलीश हुआ और आपको बता देद की एक जिम्मिदार चैनल के नाते झेम दा चैनल के नाते हैं आपको शारा इंग्जाम का करना जारा रहा है जिम्मिदार जय्मिदार होंने का फर्ज बनता ह Vergleich कि इस वीडियो को अपने दोस्त तक जरूर सेर करें और हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब तब तक लिए जय हैं